Rahul Gandhi ने इमरजेंसी से लेकर के देश के मौजूदा हालातों तक कई मुद्दों पर अपनी राय रखी है, बयान दिए। हमारे साथ मौजूद हैं Bjp सांसद Rakesh Sinha जी। राकेश जी, सबसे पहले Rahul Gandhi ने जिक्र किया इमरजेंसी का कि इंदिरा जी भी मानती थी कि हाँ वो एक गलती हुई है, Congress भी मानती है, लेकिन आज के देश के हालात तो उससे ज़्यादा खराब हैं, जहां पर आरएसएस से जुड़े हुए लोग सभी संवैधानिक संस्थाओं पर बैठ गए हैं, कब्जा कर लिया है।
देखिए, यदि इमरजेंसी गलत था और Rahul Gandhi ऐसा मानते हैं तो क्या वे बताएंगे कि जिन राज्यों में पहले Congress की सरकार थी और इमरजेंसी में जो लोग जेल गए थे उन्हें जो एक पेंशन दिया जाता था, सम्मान पेंशन दिया जाता था, उसे क्यों बंद कर दिया गया? क्या Rahul Gandhi बताएंगे कि Jayaprakash Narayan और आरएसएस को जो fascist इमरजेंसी में कहा गया था और हजारों लोगों को जेल के अंदर बंद किया गया था, वो न सिर्फ गलत था, उसके लिए सार्वजनिक रूप से Congress माफ़ी मांगे। यदि इमरजेंसी गलत था तो Congress वर्किंग कमेटी एक resolution पास करके सिर्फ भूल नहीं कहे, इंदिरा गांधी की निंदा करे कि उन्होंने लोकतंत्र पर, भारत के संविधान पर हमला किया था, तब मैं मानूंगा कि उन-, उनका व्यवहार उचित है, अन्यथा वह सिर्फ, अ, उसे ढकने का काम कर रहे हैं।
लेकिन Rahul Gandhi ने इसी दौरान ये भी कहा है कि जिस तरह से सऊदी अरब में वहाबियों का मक्का पर नियंत्रण है और राज परिवार देश चलाता है, उसी तरीके के हालात देश में है, इस वक्त हमारे भारत में है, जहां पर आरएसएस जैसी संस्थाएं जो संवैधानिक संस्थाएं हैं उनको नियंत्रित करती हैं।
देखिए, Rahul Gandhi अपने परिवार की उस परंपरा के अनुकूल ही कुछ कर रहे हैं। जब जवाहरलाल नेहरू को Congress के भीतर 1948 से 50 तक में सरदार पटेल, पुरुषोत्तम दास टंडन जैसे नेताओं की चुनौती मिल रही थी तो उन्होंने आरएसएस पर हमला किया। जब इंदिरा गांधी को Congress के भीतर और बाहर में अल-, लोकप्रियता घट रही थी, तब उन्होंने आपातकाल लगाया और सीधे आरएसएस को निशान बनाया। वही काम Rahul Gandhi आज कर रहे हैं। लेकिन Rahul Gandhi यदि अज्ञानता से यह काम करते तो मैं उनको माफ़ कर देता। वे जिस प्रकार से आरएसएस की तुलना सऊदी अरबिया के वहाबी से कर रहे हैं, इससे न सिर्फ हिंदू समाज और भारतीय राष्ट्रवाद का अपमान कर रहे हैं, बल्कि देश दुनिया में एक गलत संदेश दे रहे हैं, जिससे भारत की छवि, हिंदू समाज और हिंदू संगठनों की छवि पर बड़ा प्रश्न उठ रहा है।
सिर्फ, सिर्फ इतना ही नहीं, पाकिस्तान के जो मदरसे हैं उनसे भी तुलना की है कि जिस तरह से पाकिस्तान में मदरसों में गुमराह किया जाता है, वही काम आरएसएस देश में कर रही है। आखिर पैसा कहाँ आता, कहाँ से आता है आरएसएस के पास?
देखिए, किसी राष्ट्रीय नेता को यथार्थ से हटकर बयान नहीं देना चाहिए। जब देता है तो अपने ही पैर में कुल्हाड़ी मारता है। Rahul Gandhi वही कर रहे हैं। वास्तव में Congress के भीतर 23 नेताओं ने जो सवाल खड़ा किया है, वह सवाल पहले के Congress के विभाजन से अलग है। यह सवाल Congress के विचार और Congress के संगठन से कहीं अधिक वंशवादी राजनीति की उपयोगिता और वैधानिकता से है। ये 23 नेता, जिसमें आनंद शर्मा और गुलाम नबी आज़ाद जैसे अनुभवी नेता हैं, वे मानकर चल रहे हैं और संदेश दे रहे हैं कि अब Rahul Gandhi, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी की उपयोगिता Congress को बचाने में नहीं रह गई है। इससे ध्यान हटाने के लिए Rahul Gandhi अपने परिवार के उस ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड का उपयोग कर रहे हैं। मैं Rahul Gandhi को बता देता हूं कि सिर्फ राजस्थान में जहां उनकी सरकार है, विद्या भारती के स्कूल में 4,500 मुस्लिम बच्चे पढ़ते हैं। विद्या भारती के स्कूल से ही झारखंड और असम में मुस्लिम में प्रथम स्थान प्राप्त किया था। विद्या भारती के स्कूल में सैकड़ों मुस्लिम महिला टी और पुरुष टीचर शिक्षक हैं। तो मुझे लगता है कि Rahul Gandhi जो बयान कर रहे हैं वह ऐसा ही है, गाय की तुलना लोमड़ी से करना। वे पाकिस्तान की मदरसा को एक तरह से वैधानिकता दे रहे हैं, उसको सम्मान दे रहे हैं आरएसएस तुलना करके। देश दुनिया में इस देश की राजनीति, देश की सामाजिक, सांस्कृतिक और शैक्षणिक जो धारा है उसके बारे में एक गलत संदेश प्रसारित कर रहे हैं, जो कि देश की अस्मिता को नुकसान पहुंचा रहा है।
सर, इस सब के बीच में होस्नी मुबारक के चुनाव से भी का भी जिक्र किया Rahul Gandhi ने कि पहले मुझे समझ में नहीं आता था कि आखिर सत्तानवे फीसदी वोटों से वो कैसे जीतते हैं, लेकिन अब यहाँ के हालात, भारत के हालात देख करके समझ में आ रहा है, क्योंकि भारत में भी कुछ वैसा ही हो रहा है।
देखिए, Rahul Gandhi पहले Congress के नाव को संभाल लें। उस नाव में आज Rahul Gandhi बता दें कौन लोग पतवार बन के उनके साथ खड़े हैं। आज मुझे लगता है कि इस परिवार के तीन लोगों के अलावा कोई चौथा व्यक्ति इनके साथ खड़ा नहीं है। यह परिवार आज राजनीतिक अस्तित्व के संकट से गुजर रहा है। वे Congress के भीतर ही अलोकप्रिय हो रहे हैं। उनके बयानों से Congress के नेता अपने आप को किनारा कर रहे हैं। पहली बार ऐसी स्थिति आ रही है कि नेहरू गांधी परिवार के किसी नेतृत्व के ऊपर Congress के भीतर ही सवाल उठ रहा है और यह महसूस किया जा रहा है वह उपयोगी नहीं, बोझ बन गया है। और इसी, इसी की अनुभूति के कारण Rahul Gandhi आज एक ऐसे गलत बयानों और भ्रममूलक बयान दे रहे हैं जिससे लोगों का ध्यान हटे। Rahul Gandhi को मैं बता दूं, इस देश में जो जनतंत्र मजबूत नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद हुआ है वह 1950 से आज तक नहीं था। जितनी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता आज है, जब आप प्रधानमंत्री को सही और सच्चे विषय पर भी आलोचना करते हैं, झूठी आलोचना कर सकते हैं, वह पहले स्थिति नहीं थी। तो Rahul Gandhi पहले झांके, जो लोग शीशे के घर में रहते हैं वो दूसरों पर पत्थर नहीं फेंकते हैं।
राहुल यही नहीं रुके, उन्होंने तो अपने पिता के हत्यारे प्रभाकरन को लेकर कहा कि प्रभाकरन की मौत पर मुझे और प्रियंका को भी दुख हुआ था, क्योंकि मुझे याद आया कि प्रभाकरन भी किसी का पिता होगा, उसके भी बच्चे होंगे, इस तरीके की बातें भी कही हैं। यानी कि प्रभाकरन की मौत पर दुख हुआ था राहुल और प्रियंका को, ये बात राहुल ने कही।
तब तो Rahul Gandhi को गोडसे को फांसी देने पर भी दुख हुआ होगा, वह भी किसी का भाई और किसी का बेटा था। इस तरह के अनावश्यक और मानसिक रूप से दिवालियापन बयान से देश की जनता में उनका सम्मान नहीं बढ़ता है। लेकर हत्या की राजनीति या हत्या की संस्कृति को आगे बढ़ाता है, उसे हम निंदा करते हैं। रावण की प्रशंसा नहीं की जा सकती है। रावण का जो कुकृत्य था उसकी विद्वता के बाद भी उसकी प्रशंसा नहीं होती है। तो हम प्रभाकरन, गोडसे और इंद्र सतवंत सिंह।
वास्तव में गंभीरता से कोई बयान नहीं देते हैं और कम गंभीर बयान देने के कारण उनका बयान Congress के आधार को, उसकी लोकप्रियता को दिनों दिन कम कर रही है।
साफ तौर पर Bjp सांसद का यही कहना है कि Rahul Gandhi बयान तो देते हैं लेकिन गंभीरता से नहीं देते हैं और यही वजह है कि Congress के खुद जो नेता हैं उनमें भी वो भी उसको उस बयान को स्वीकार नहीं कर रहे हैं और यही एक बड़ी वजह है कि Congress और खुद Rahul Gandhi और गांधी परिवार की जो लोकप्रियता है वो कम होती जा रही है। कैमरा पर्सन अरविंद के साथ अंकित गुप्ता, ABP news, दिल्ली।
ABP news आपको रखे आगे।